ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको 10 ऐसे सटीक लक्षण बताने वाले हैं जिससे कि आप 99% श्योर हो सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़की है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लड़की होने के बहुत ही सटीक लक्षण बताने वाले हैं जिससे आप 100% श्योर हो सकते हैं कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव करा है। दोस्तों, उन खास लक्षणों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही बहुत ज़्यादा मतलब उल्टियाँ हो रही है, जी खराब आ हो रहा है, चक्कर आ रही है, यानी मॉर्निंग सिकनेस अगर आपको बहुत ज़्यादा हो रही है और ज़्यादा समय तक अगर आपको ये मतलब परेशानी हो रही है तो यह लक्षण देखिए बेटी होने का माना जाता है। दूसरा लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही बहुत ज़्यादा अगर आपको आलस आ रहा है, यानी नींद बहुत ज़्यादा आ रही है, यानी आपको कोई भी काम करने में बहुत ज़्यादा आलस आ रहा है, आपका मन कर रहा है कि मैं मैं सो जाऊं, लेट जाऊं, तो यह लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। तीसरा लक्षण भी बहुत ही सटीक है दोस्तों, अगर आपके जो हाथ पैर हैं मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं, हथेली आपकी बहुत ज़्यादा मतलब मुलायम हो गई हैं, सुंदर हो गई हैं, तो यह लक्षण भी देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दोस्तों, अगला जो लक्षण है वो भी बहुत ही सटीक है और अधिकतर गर्भवती महिलाओं में देखा गया है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा मतलब रौनक आ गई है, आपका जो फेस है बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहा है, पहले से फेयर हो गया है, प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के बाद अगर आपको अपने चेहरे पर बदलाव दिखा रहा है, आपको बहुत ज़्यादा मतलब पहले से सुंदर दिख रहा है, तो ये लक्षण 100% बेटी होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को प्रेगनेंसी के दौरान मतलब खाने पीने की चीज़ों से कोई स्मेल नहीं लगती और ख़ासकर प्याज लहसुन की आपको बिल्कुल भी मतलब स्मेल नहीं लगती है, मतलब उससे आपका जी खराब नहीं होता है। अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान मतलब अगर नॉनवेज खाने का मन ज़्यादा करता है, प्याज लहसुन वाली चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो यह लक्षण देखिए बेटी होने का माना जाता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, ये गर्भवती महिला को ज़रूर नोटिस करना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, देखिए प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही आपको ध्यान रखना है कि जैसे ही आपके बच्चे ने फर्स्ट आपको किक करी है, यानी पहली जो हलचल होती है उसने कब शुरू करी है। दोस्तों, अगर आपको ये हलचल बच्चे की जो मूवमेंट है बहुत जल्दी फील हो गई है, यानी तीसरे चौथे महीने से ही उसने मूवमेंट करना शुरू कर दिया है और आपको उसकी जो मोस्टली जो उसकी जो मूवमेंट है अगर लेफ़्ट की तरफ अगर आपको फील होती है, लेफ़्ट की तरफ आपको ज़्यादा भारीपन महसूस होता है, तो यह लक्षण देखिए गर्भ में छोटी सी प्यारी सी लड़की होने का माना जाता है।
अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को शुरुआती दिनों से ही मतलब बहुत ज़्यादा मतलब भूख ज़्यादा लगती है और आपको ज़्यादातर स्पाइसी चटपटा खाने का मन करता है, यानी तीखे चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो यह लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, इस बात को आप ज़रूर ध्यान रखें। देखिए प्रेगनेंसी के दौरान तीन सोनोग्राफी होती है और तीनों सोनोग्राफी में जो रिपोर्ट है, अगर बच्चे की जो हार्ट बीट है, जो पर मिनट में जो हार्ट बीट उसमें लिखी होती है, आप ध्यान रखेंगे, अगर 140 से प्लस है या 150 से भी ज़्यादा है तो यह लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण दोस्तों देखिए गर्भवती महिला के बालों को लेकर है। अगर गर्भवती महिला के बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लग गए हैं, उसके बाल पहले से रूखे बेजान हो गए हैं और बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दोस्तों आप ये नोटिस करें कि आपकी प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा बेजान रूखे हो गए हैं, मतलब पहले से उनकी शाइन कम हो गई है, तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है। दोस्तों अगला लक्षण है गर्भवती महिला को देखिए अगर यूरिन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा नहीं है और उसका यूरिन का कलर भी नॉर्मल येलो है, तो ये लक्षण भी देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। वहीं अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को जैसे मतलब अपने बाएं पैर में उसको दर्द रह रहा है या बाएं ब्रेस्ट में उसको ज़्यादातर खिंचाव महसूस हो रहा है या ऐंठन महसूस हो रही है, देखिए अगर आपको लेफ्ट की तरफ मतलब सोना अच्छा लगता है, लेफ्ट की तरफ ही आपको ज़्यादातर प्रॉब्लम हो रही है, पैर हो, हाथ हो, कमर हो, मतलब उसमें आपको दर्द हो रहा है, तो ये लक्षण बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला की जो नाभि लाइन है वो अगर आपकी ऊपर से नीचे तक मतलब टेढ़ी है या जिगजैग में बनी हुई है, यानी ऊपर भी आपको टेढ़ी दिख रही है और नीचे की तरफ से भी टेढ़ी है, तो यह लक्षण देखिए बेबी गर्ल होने का माना जाता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को अपने स्वप्न में देखिए फीमेल से चीज़ें मतलब जो फीमेल से संबंधित होती है, चाहे सब्जियां हैं, फल हैं, अगर ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही है, जैसे आपको स्वप्न में हरी मिर्च या भिंडी दिखाई दे रही है, लौकी दिखाई दे रही है या मोतियों की माला दिखाई दे रही है, या फिर अपनी कोई बहन, मतलब कोई अगर आपको लेडी मतलब स्वप्न में बार बार दिख रही है या बेबी गर्ल आपको दिखाई दे रही है, तो ये लक्षण भी देखिए बेटी होने का माना जाता है। दोस्तों आज के समय में देखिए लड़का लड़की में कोई भी फ़र्क नहीं है, लेकिन फिर भी सभी को जिज्ञासा रहती है कि हमारे होने वाली संतान वो एक लड़का होगा या लड़की होगी। तो दोस्तों आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई वीडियो है। दोस्तों कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।